बात करने वाले हम लोग oneplus 12R के। कितना ज्यादा ठोक दिया बेचारे को।
वही मैं कहना चाहता था।
एक्चुअली मेरी तबीयत खराब है, मैं एनर्जी लाने की कोशिश कर रहा था। फिर से शुरू करते हैं। जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? तो ये मेरे पास OnePlus 12R last year आया था हमारे पास OnePlus 11R। इन दोनों की काफी सिमिलर स्टोरी है, लेकिन कुछ चीजें अच्छी कुछ चीजें बुरी है। सब कुछ बताता हूँ, क्या आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, जो भी है। oneplus की तरफ से इस फोन के साथ एक ऑफिशियल बड़ी मिस्टेक हो गई है, वो भी बताता हूँ मैं क्या है। और अगर oneplus 12R आपको लेना है, ये वीडियो जरूर पूरी देखना opinion के साथ। In short, must watch this video before buying OnePlus 12R। ओहो, वीडियो का टाइटल बन सकता है। याद होगा आपको ये OnePlus 11R last year आया था, 40,000 प्राइसिंग थी, कार्ड के साथ थोड़ा और कम पड़ता था। लेकिन इस साल जैसी OnePlus 12R आता है, जैसे मैंने इसको बॉक्स से बाहर निकाला तो ये ना काफी सिमिलर फील कराता है OnePlus 11R के। कैमरा डिजाइन सिमिलर सा है, बस एक फ्लैश ऊपर कर दिया गया है। लेकिन यहाँ पे जो अलर्ट स्लाइडर है वो राइट साइड से हटके लेफ्ट साइड में जा चुका है। OnePlus 12 में भी ऐसी चेंज किया गया है। OnePlus 12R में 500 mAh battery ज्यादा है। कहने का मतलब OnePlus 11R में 5000 mAh battery था, OnePlus 12R में 5500 mAh battery है। 500 mAh battery ज्यादा है, लेकिन फिर भी जो वेट है ना फोन का वो सिर्फ 3 ग्राम ज्यादा है। 204 ग्राम OnePlus 11R है और 207 ग्राम OnePlus 12R है। गजब बैलेंस किया है। इनफैक्ट OnePlus 12R में जो फ्रेम है वो भी मेटल का है, OnePlus 11R के कंपैरिजन में उसमें प्लास्टिक था। बैक साइड ग्लास है। और अब बात करेंगे OnePlus 12R में कुछ चीजें मुझे अच्छी क्या लगी और कुछ चीजें कमियां कहाँ लगी। सबसे पहले गुड थिंग्स ये है कि आपका OnePlus 12R का जो प्राइस है वो बढ़ाया नहीं गया है, वो OnePlus 11R जैसा ही है, thirty nine triple nine rupees, eight GB RAM one twenty eight GB से शुरू होता है, ये हायर वेरिएंट भी आएगा, तो प्राइस जंप नहीं किया गया। दूसरी चीज अच्छी ये लगी प्रैक्टिकल लाइफ में, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर की पोजीशन थोड़ा ऊपर कर दिया गया OnePlus 12R में, जो ज्यादा कंफर्टेबल लगा। तीसरी चीज डेफिनेटली प्रोसेसर अपग्रेड है, अभी snapdragon 8 gen 2 है। और अगला OnePlus 12R में डिस्प्ले ब्राइटनेस ज्यादा है और रियल लाइफ में दिखता भी है वो, हालांकि डिस्प्ले ब्राइट दोनों थी लेकिन 12R ज्यादा ब्राइट है। बाकी बैटरी एमएच इंप्रूव कर दिया गया, अच्छा लगा। तो फोन को फ्रंट से देखे आप चाहे बैक से देखे, सिमिलर लग सकते हैं, लेकिन ये चेंजेस थे इसमें। बाकी यहाँ मैं बताने वाला था oneplus ने ऑफिशियली क्या मिस्टेक कर दिया। मिस्टेक ये है कि आपने सुना होगा OnePlus 12R जो बेस वेरिएंट है eight GB RAM one twenty eight के साथ, ये यूएफएस 3.1 के साथ आता है। सेम टाइम में जो इसका हायर वेरिएंट है sixteen GB RAM two fifty six GB storage के साथ, उसका प्राइस बढ़ जाएगा, लेकिन उसमें यूएफएस 4 स्टोरेज मिलता है। अब यूएफएस 4 टेक्निकली यूएफएस 3.1 से फास्टर होता है। रियल लाइफ में डिफरेंस हर जगह फील नहीं होगा, लेकिन अगर आप डिफरेंस चेक करना ही चाहते हो तो ये हमने एक फाइल को कॉपी पेस्ट किया है। एक तरफ OnePlus 12 है, एक तरफ OnePlus 12R है। आपके सामने मेंशन है कितने जीबी की फाइल है और किसने कॉपी करने में कितना टाइम लिया, ये डिफरेंस आप देख सकते हो। तो ये डिफरेंस होता है, लेकिन आप हमेशा कॉपी पेस्ट नहीं करते ना इस तरीके से। फोन यूजेज में दोनों फास्ट फील होते हैं। लेकिन दिक्कत क्या है, oneplus ने पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर भी यही मेंशन किया था कि यूएफएस 4 के साथ आएगा टू फिफ्टी सिक्स जीबी।
जो कि मेरे पास है। हम भी जब टेस्ट कर रहे थे यूएफएस 3 शो कर रहा था। ये चीजें Twitter पे भी शेयर हुई, तब oneplus तक ये बात गई होगी, उन्होंने नोटिस किया होगा, जो भी अपनी मिस्टेक दिखी होगी। oneplus ने ऑफिशियली स्टेटमेंट भी दिया कि नहीं भाई मिस्टेक है उनकी तरफ से, चाहे आप वन ट्वेंटी एट जीबी खरीदते हैं चाहे आप टू फिफ्टी सिक्स जीबी खरीदते हैं, आपको यूएफएस 3.1 ही मिलेगा। स्पेशली उनके साथ गलत हुआ जिन्होंने सिर्फ टू फिफ्टी सिक्स जीबी देख के लिया, ठीक है उनको स्टोरेज तो मिल गई, लेकिन जिन्होंने टू फिफ्टी सिक्स जीबी सिर्फ इसलिए लिया कि उनको यूएफएस 4 चाहिए था, उनके साथ तो गलत हो गया ना। तो ऑफिशियली क्या oneplus उनके पैसे वापस करेगा? तो ये काफी सीरियस मिस्टेक कर दिया oneplus ने। बाकी फोन की बात करते हैं। अभी भी जो इसका यूएसबी टाइप सी पोर्ट देख रहे हैं ना आप, ये जनरेशन 2 ही है, लास्ट टाइम भी 2 था। बाकी अगर बात करें डिस्प्ले की बात करें तो अभी भी आपको कर्व डिस्प्ले मिलती है 6.78 इंच फुल एच डी प्लस प्लस, या फिर आप 1.5 के भी बोल सकते हैं। 120 हर्ट्ज डिस्प्ले है ये, एल टी पी ओ 4। ये 1 हर्ट्ज टू 120 हर्ट्ज स्विच होता है, ये मैंने देखा इसका रिफ्रेश रेट ऑन करके। हालांकि मैंने एक चीज नोटिस किया डिस्प्ले सेटिंग में, ये oneplus 12 है, देखिए इसमें ना ऑप्शन है ऑटो, हाई या 60 हर्ट्ज का, लेकिन oneplus 12R में ऑटो स्विच का ऑप्शन नहीं है। आप या तो हाई पे रखिए या फिर आप स्टैंडर्ड पर रखिए। हालांकि हाई पर भी इसका L T P O display switch कर रहा है और मोस्टली सॉफ्टवेयर यहाँ पे 120 हर्ट्ज पे, जैसे फोटोज एप्लीकेशन है, क्रोम एप्लीकेशन है, ये सारे मतलब काम कर रहे हैं हाई रिफ्रेश रेट पे। बाकी अगर डिस्प्ले की बात करें, डिस्प्ले ब्राइट है, एच डी आर टेन का सपोर्ट है, डॉल्बी विजन का सपोर्ट है, कलर्स वगैरह अच्छे आते हैं डिस्प्ले पे, और गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 का प्रोटेक्शन भी है। और अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो लास्ट ईयर का जो फ्लैगशिप था, इस साल तो एट जेन थ्री है, इसमें लास्ट ईयर वाला snapdragon 8 gen2 मिलेगा, एंड्रॉइड 14 है ऑक्सीजन ओएस 14 के साथ इसमें, लेकिन 3 years of Android update, 4 years of security update मिलेगा। ये छोटे छोटे चेंज कर देते हैं, जैसे oneplus 12 ज्यादा प्राइस लेता है तो वहाँ 4 इयर्स ऑफ एंड्रॉइड और 5 इयर्स ऑफ सिक्योरिटी अपडेट है। तो नो डाउट फोन आपके इजीली सारे काम करने के लिए कैपेबल है, फास्ट फील होता है। इनफैक्ट हमने 1 आवर के आसपास गेमिंग भी करके देखा है, ऐसा कोई मेजर हीटिंग इशू देखने को नहीं मिला। और बीजीएमआई गेम प्ले काफी स्मूथ रहा, काफी अच्छा रहा। बाकी और खेला जाएगा, लेकिन मुझे लगता नहीं इशू होना चाहिए, क्योंकि लास्ट ईयर snapdragon 8 gen2 काफी स्टेबल प्रोसेसर था। और अगर कैमरा की बात करें, क्या यहाँ कुछ चेंजेस है? मेगापिक्सल तो सेम है, 50 megapixel main, 8 megapixel ultra wide, 2 megapixel वही टिपिकल मैक्रो, और 16 मेगापिक्सल की सेल्फी है। फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक आप मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो और सेल्फी कैमरे से टेन एटी पी वीडियो क्वालिटी आप रिकॉर्ड कर सकते हो। पहले वीडियो से शुरू करते हैं, क्योंकि हम लोग आउटडोर गए थे, थोड़ा हमने इनिशियल टेस्ट किया था।
हेलो दोस्तों, क्या हाल है? ये वीडियो शूट हो रही है फोर के थर्टी एफ पी एस पे। मैं तो एक बात कहना चाहता हूँ, सबसे ज़्यादा जरूरी फ़ोन ऑन तो आते जाते रहते हैं, सब्सक्राइब करिए अगर आप यहाँ आए हैं तो बहुत ज़्यादा मतलब अच्छा लगेगा आपको, अच्छी वीडियो आएंगी, मेरे को भी अच्छा लगेगा। कर दीजिए, नहीं तो मैं नहीं जा रहा यहाँ से। चल लेता हूँ, आपने सब्सक्राइब तो कर ही दिया होगा, मुझे पता है। मैंने यहाँ पे क्या नोटिस किया ना, यहाँ पे माइक भी स्विच करता रहूँगा, बट मैंने नोटिस किया, आजा आजा आजा, स्टॉप।
तो यहाँ पे 4K क्वालिटी पे जब मैंने वीडियो रिकॉर्ड करके देखा, डायरेक्ट फेस पे धूप पड़ रही थी तब भी मैंने Check करके देखा, अपोजिट सन के मैंने Check करके देखा, इनफैक्ट आर्टिफिशियल लाइट में ये हम लोग यहाँ पे बैठे हुए तो यहाँ पे भी मैं Check कर रहा था, आप देख सकते हो 11R जैसे अननेसेसरी थोड़ा सा ब्राइट ज्यादा करके दिखाता है, ऐसा फील होता है। और यही चीज जब हमने फोटो क्लिक करके देखा ना, यहाँ भी हमने नोटिस किया काफी सारी फोटोज तो सिमिलर आती हैं अगर एक नॉर्मल फोटो आप क्लिक करते हो, थोड़ा बहुत कलर ट्यूनिंग की चेंज है, लेकिन जब आप बात करते हैं ह्यूमन स्किन की, वहां फर्क दिखता है कि 12R ने बेटर स्किन टोन कंट्रोल किया हुआ है। 11R में जैसे कहीं कहीं ऐसा लगता है एक्सपोजर ज्यादा कर देता है फोटो क्लिक करते हुए। तो ये कह सकते हैं कि कैमरे के मामले में छोटी छोटी चीजें इंप्रूव की गई है यहाँ पर, वो आपने देखा। मैं अभी भी ये नहीं कहूंगा कि बेस्ट कैमरा सेटअप के साथ आता है, और सेल्फी आपको डिसेंट मिल जाती है, ये देख सकते हो आप।
ओके, ये वैसे सेल्फी वीडियो सैंपल है, धूप बहुत है मेरे फेस पे जा रही, डिस्प्ले में क्लियर नहीं दिख रहा है। वैसे OnePlus 12R की डिस्प्ले ब्राइट जरूर लग रही है यहाँ पर। एक काम करते हैं, ये पीछे से एकदम से फेस पे लेके चलते हैं, कौन अच्छा बैलेंस करता है। आप लोगों ने देख लिया होगा, मुझे नहीं दिख रहा, धूप बहुत पड़ रही है।
तो ये था OnePlus 12R। यहाँ पर मैं ये कहना चाहूंगा कुछ और जरूरी चीजें, जैसे इसके अंदर NFC का सपोर्ट मिल जाएगा, 4G plus carrier aggregation भी शो कर रहा है, 14 5G के बैंड्स हैं। बाकी ये बैक साइड मेरे पास जो कलर है शाइनी है अभी, तो फिंगरप्रिंट के निशान आसानी से आ जाते हैं, तो क्लीन करना पड़ता है, फिर बैक कवर यूज करेंगे तो मैनेज होगा। और ये भी अच्छा है कि आपको बॉक्स के अंदर सब कुछ मिल जाता है, सब कुछ मतलब आपको एक अच्छे क्वालिटी का बैक कवर भी मिल जाता है, साथ में आपको चार्जर भी मिल जाएगा, हंड्रेड वोल्ट का फास्ट चार्जर है। और अब मैं कह सकता हूँ कि जो OnePlus 11R है वो अभी टाइम आ चुका है गुड बाय बोलने का। बुरा फोन नहीं, अगर आपने बाय किया तो यूज करते रहिए, लेकिन अब ये नया आ गया ना, इसके टाइम तो हमें भी नहीं पता था ना इसमें क्या आएगा। यहाँ पे आपको eight gen two better processor है, कैमरा थोड़ा बेटर हुआ है, अभी भी मैं ये नहीं कहूंगा ये बेस्ट कैमरा के साथ आता है, बट बेटर हुआ है कैमरा। डिस्प्ले ब्राइटनेस को भी इंप्रूव किया गया है, और छोटे छोटे डिटेल मैंने आपको वीडियो में दिखाया ना, तो और सेम प्राइस पे आ रहा है, तो ये बोनस पॉइंट बन जाता है। तो OnePlus 12R अभी लेना ज्यादा सेंसिबल डिसीजन है, बट सेम टाइम याद रखिएगा अगर आप two fifty six G B buy करना चाहते हैं OnePlus 12R का, तो मुझे लगता है फिर OnePlus 11 नहीं बाय कर लेगा इंसान। UFS 4 तो नहीं मिल रहा, तो ऑफर वगैरह में OnePlus 11 लीजिए आप, उसके अंदर प्रोसेसर तो सेम मिलेगा लेकिन बेटर कैमरा मिलेगा। और OnePlus 11 एक साल पहले आया था ना, और अगर 40 तक लेना तो अपने आप को प्राइस को तो ये अपने आप को कॉम्पिटिशन में रखता है। और अगर आपको OnePlus का फोन लेना है तो आप Check कर सकते हैं। अगर आप गेमर वगैरह हैं तो कुछ गेमिंग टेस्ट वीडियो भी देख लीजिएगा बेटर डिसीजन के लिए। तो कुछ ऐसा था OnePlus 12R। आपको कैसा लगा ये फोन कमेंट करके बताइए। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करे बिना कहीं मत जाइए, क्योंकि हम फिर यही मिलेंगे अगली वीडियो में।